जो बेढ़ने तुरा ड्याम जो आता है, प्रास एक गाउं आता है नागुर, नागुर में तकरिबन 20-25 साल हो गया घर डूब के, जितने भी लोग गाउं गाउं गर डूबे हैं, 20-25 साल जो डिले करें हैं, उस काम को अभी जल से जल सब लोगों को हट पत्र दिये जैसा होन आइसा नहीं है, हमारे पास घर बांदे जैसा, सब को घर बांदे देना, नहीं बोले तो हम महागाउं कराश को रस्ता रोप चड़ा भी करना पड़ता है, उस वज़े से कल केडी जो मीटिंग है, वो मीटिंग में ये जो चर्चा करके हमारे को एक न्याय अधिये बोले त आइसा नागुर ग्राम का जो विशेय है, जो बेंडे तुरा ड्याम जो आता है, उस प्रास एक गाउं आता है नागुर। उस नागुर में तकरीबन 20-25 साल हो गया घर डूपके, ठक पत्र देने में अधिकारी और जो श्यासक जो आते हैं हर पार्टी के, कभी कांग्रेस के आते हैं तो बोलते हैं ये काम ने कर सकते हैं, अगर बीज़ेपिक आता है तो काम हो सकता है, फिर वो बीज़ेपिक आता उस राय को जल्द से जल्द कर सकते हैं, क्योंकि अभी अधिकारी को पूछते हैं तो कुछ पत्र दिये हैं, और ज़्यादा कर कुछ पूछते हैं तो बोलते हैं, अभी जमीन नहीं हम कहा से देंगे, एक सो पच्छ एकवन प्लाट है, इतने हम दिये दिये, वो ऐसा बोलत से आये हैं, इस हमारी मांग जो है, जितने भी लोग घर डुबे हैं, 20-25 साल जो डिले करें है, उस काम को अभी जल्से जल्द आउट जितने पलाट खरीदना है, उसके वास्ते जो जमीन खरीदने का है, जमीन जल्से खरीद के, सब लोगों को हग पत्र दिये जैसा होना, दूसरा जो ऑप्शेन है, वो हमारे को गरीब लोग है हम, पैसा नहीं है, हमारे पास घर बांदे जैसा, सब को घर बांद के देना, यह हमारा बड़े मांग है, पुनरवस्ती हो गया है, उसमें दो हिस्से है, एक नमबर, एक दो नमबर बोलके दो हिस्से बने है, 27 सर्वे मांने हं, अभी कह बाहित चुनब में नमबर गॉर्मेट में वह पे जैसा यह 500 हक पत्र दे चुका है, इसके बाद में, अभी सत फ्रेया लौथ हम घर कॉत है, दो हम को हो Сейчас करता है, तो अभी क्या है, ईसके स्वे नहीं है तो ग्रणा करनद आबर में, और आघकारी कॉत है अपने मन का राजा होके पिठे और उन्हों काएं भी देते हैं और जो हम लोगा जैसे पूछे बोले तो नहीं हम वहां चाहिके देते बोलके वोज़ें और क्या है यह डबली ओलोकां का इरादा है ऐसा होने से जो एक्चुली गरीब है जो गुलबर का आना नहीं चाहते अगर नेस्ट यह सटलमेंट नहीं हो गया यह एक्सट्रा जमीन खरीदी करके किसी की भी हों दे इस्ट्रा जमीन खरीदी करके तो यह सरकार का यह सब अधिकारी का बहुत बहुत शुक्रिया होता है नहीं बोले तो अब मागव कराश को रस्ता रोग चला भी करना पड़ता है उस वज़े से कल के अधिपी जो मीटिंग है वह मीटिंग में यह जो चर्चा करके हमारे को एक न्याय अधिये बोलो तो नहीं हम सरकार का और अधिकारी का सब का क्या है बोलो तो नहीं शुकर अधा करते हैं